नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हैं three minutes guide with your everyday guide, जहां पर मैं आपको थ्री मिनट्स की एक छोटी सी गाइड देता हूं। I am sure ये गाइड आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर रहेगी। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि why investing via mutual funds is better than stocks. तो सबसे पहली चीज़ आती है लेस डिसीजंस। तो stocks में अगर आपको इन्वेस्ट करना होगा तो यहाँ पर आपको हज़ारों stocks मिल जाएंगे, जिनमें से हंड्रेड stocks large cap में आते हैं, वन फिफ्टी stocks mid cap में आते हैं और टोटल ढाई सौ stocks के बाद जितने भी stocks बनते हैं वो सारे stocks या तो small cap में आते हैं या फिर माइक्रो कैप में आते हैं। तो जब ये डिसाइड करना होगा कि किस स्टॉक में आपको पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, किस में नहीं करना चाहिए, तो यहाँ पर आपको बहुत से डिसीजंस लेने पड़ेंगे। प्लस आपको किसी भी स्टॉक का टेक्निकल एनालिसिस, साथ ही साथ उसका फंडामेंटल एनालिसिस भी करना पड़ेगा, जो आपको करना भी चाहिए अगर आप अपने लिए एक सही स्टॉक पिक करना चाहते हैं long term investments करने के लिए। आप बस ऐसे ही किसी से स्टॉक का नाम सुन के या फिर उनसे टिप्स लेके अपनी इन्वेस्टमेंट्स नहीं कर सकते। तो जब इतने सारे डिसीजंस लेने की बात आती है तो ये काम आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है और यहाँ पर मिस्टेक्स होने के चांसेस भी इंक्रीज हो जाते हैं। जबकि Mutual funds में ऐसा नहीं होता, क्योंकि Mutual funds अपने आप में होते हैं कलेक्शन ऑफ स्टॉक। एक Mutual fund में थर्टी stocks, फिफ्टी stocks या इवन दो सौ ढाई सौ stocks भी हो सकते हैं और ये stocks फंड मैनेजर चूज करते हैं कि कौन सा स्टॉक किसी Mutual fund में आएगा या फिर नहीं आएगा। तो एक Mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट करने का मतलब है कि इन सभी फंडामेंटली सही stocks में अपना पैसा इन्वेस्ट करना। आप यहाँ पर कम डिसीजंस लेके आसानी से अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर पाते हैं। सेकंड चीज आती है लेस नॉलेज। तो stocks के केस में आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए इससे पहले कि आप किसी स्टॉक को बाय करें। जैसे कि मैंने बताया था कि आप ऐसे ही किसी से stocks के नाम पूछ पूछ के अपनी इन्वेस्टमेंट्स नहीं कर सकते, ऐसा करना सही नहीं होगा। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर नॉलेज गेन करनी होगी कि stock picking कैसे करते हैं, उसके बाद ही आप अपने लिए सही स्टॉक बाय कर पाएंगे। जबकि Mutual funds में आप कम नॉलेज पे भी अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। आपको बस यहाँ पर ये पता होना चाहिए कि Mutual fund को कैसे सेलेक्ट करते हैं, शॉर्टलिस्ट करते हैं, कौन-कौन से पैरामीटर्स आपको देखने चाहिए एक Mutual fund के अंदर। मैं ऑलरेडी इन सभी चीज़ों के ऊपर कि Mutual fund को कैसे शॉर्टलिस्ट करते हैं मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं जो आपकी हेल्प जरूर करेंगी। तो Mutual funds में आप आसानी से इन्वेस्ट कर पाते हैं। तीसरा पॉइंट आता है less time required to track. अब क्योंकि stocks आपको अलग-अलग बाय करने होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट stocks आपको बाय करने होते हैं, तो यहाँ पर आपको अलग से टाइम निकालना पड़ेगा इन stocks को ट्रैक करने के लिए, ये जानने के लिए कि किस स्टॉक की परफॉर्मेंस कैसी जा रही है, जिससे कि आप अपने stock portfolio को मार्केट के अकॉर्डिंग रीबैलेंस कर पाएंगे, उसको अपडेट कर पाएंगे। तो आपको अपना टाइम यहाँ पर रेगुलरली डेडिकेट करना पड़ेगा ये सब करने के लिए। जबकि Mutual funds में ये टेंशन आपकी नहीं होती, क्योंकि ये काम होता है फंड मैनेजर्स का, जो Mutual fund को रीबैलेंस करते रहते हैं मार्केट के अकॉर्डिंग। आपका बस यहाँ पर काम होता है साल में एक बार अपने Mutual fund portfolio को रिव्यू करना, सिर्फ ये चेक करने के लिए कि आपको उस Mutual fund से सही रिटर्न्स मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। इससे ज्यादा आपको टाइम देने की रिक्वायरमेंट नहीं होती। और चौथा पॉइंट आता है mutual funds are safer than stocks. अब ये तो ऑब्वियस सी बात है, Mutual funds के जरिए आपको डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है, क्योंकि एक ही Mutual fund में मल्टीपल सेक्टर के डिफरेंट stocks होते हैं। अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट सेक्टोरल Mutual funds में नहीं कर रहे हैं और ये जितने भी stocks होते हैं ये आपको मैनेज नहीं करने होते, तो देखा जाए तो एज एन इन्वेस्टर यहाँ पर आपका रिस्क कंपैरेटिवली कम रहता है और आप बस अपनी long term investments पे फोकस कर सकते हैं। तो stocks के मुकाबले Mutual fund ज्यादा सेफ रहते हैं long term investments के लिए। अगर आज की ये छोटी सी गाइड आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करके मुझे बताइए और हाँ, जाते जाते चैनल को SCRIBE करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट गाइड में। Thank you for watching.